नमस्कार दोस्तों कैसे आप सलूँ दोस्तों मेरा आप शानु मारिया फर आप देख रहे हैं शानु मारिया यूटिव दोस्तों आज वीडियो मैं अन्बॉक्सिंग करने वाले हैं ड्यम्स-512 जो कि आपको यह जो कि आपको शौर्फी और पार लाइट चलाने या रेंडिं सबसे पहले जिसकी मैंने पनी इनकाल ली थी फिलाल तो मैंने का फिर आपको दिखा दूँ तो आप देख सकते हो जी आगर हम फाप करेंगे तो कुछ यह फॉर्म जैसा अजराएगा और इसके अंदर यह ड्यम्स-512 इसे भी ओपन कर लेते हैं और देखते हैं क्या होता है तो फ्रेंट से यहाँ पर एक आपको चार्जर मिल जाएगा चार्जर मतलब चार्जर के जैसा मिल जाएगा जो कि सप्लाइ लाइट सप्लाई उसी से होती है तो यह आपको यह मिल जाएगा यह मिलने के बाद यह आप देख सकते हो ऐसा होता है और इसकी पिन की बात करें तो मोटी पिन में होती है यह आप देख सकते हो और से साइड में रख लेते हैं तो अगर अब बात करें इसके अंदर तो इसके अंदर आपको कुछ नहीं मिलता बस थोड़ा सा यह कुछ नहीं है और यह चीज़ आपको दिये जाता है DMX controller से user manual और यहां पर आपको सब चीज दिखाया जाता है कि कैसे क्या होता है कैसे क्या नहीं आप यहां पर सब चीज पढ़कर आपको पूरे से कर सकते हो और यहां पर भी कुछ चीज दी गई है यहां पर आप देखकर यह कर सकते हो चलो यहां पर बात करते हैं तुभी इसकी हम बात करते हैं तो इसमें क्या-क्या मिल जाता है आपको आपको 8 चैनल का यह मिल जाएगा 2, 2, 4, 2, 6, 2, 8 सभी 8 और यहां पर आपको scan button मिल जाएगी 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 और यहां पर आपको मिल जाएगे scanner वर्टन जो की 12 तक होता है और यहां पर speed fat time यह आपको मिल जाएगा यहां पर आपको chase और यहां पर आपको program meet, auto delete music ऐसे चीज कही चीज आपको मिल जाएगी सभी तो आप देख सकते हो इसका look कैसा है अगर हम और इसकी बात करें तो यहां पर आपको power light running कराने के लिए यहां पर आपको यहां पर दिया गया है output और यह input है light supply का और यहां पर off on का button और इसकी design की बात करें तो काफी अच्छा है यह मतलब कि काफी अच्छा लगता है अगर ऐसे रख दिया जाता है तो ऐसे लगता है कि मिक्सर है वैसे लगता ही डीचे मिक्सर की तरह तो यह रहा और आपको नेश्ट वीडियो में आपको बताएंगे कि power light कैसे running कराएं तो उम्हेद करते हैं वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी अगर आपको वीडियो पसंद आते हैं पर भाई लाइक से रहें सब्सक्राइब जरूर कर देना और यह काफी दिस से मैंने ले रखा था यह डीमेक्स काफी अच्छा था है डीमेक्स हम यूज करते हैं इसे तो चलिए वीडियो भी यहीं पर करते हैं और एक लाइक जरूर कर देना